तू ही सागए है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा लोक मिलापना द्योतक श्री महिंद्र भाई मेगानी है पुस्तकोना संपादननी एक वो उची परंपरा प्रस्थापित करी हती तेमना संपादिक पुस्तक विनोबा साथे वांचन यात्रा माथी केटलिक विगतो आजे आपने जाने वीच है जाई जगतनो दिव्य आपनारो आपनारा महात्मा ते विनोबा भावे तेवो कहता मेरे पास अपनी कोई हिराई या मत नहीं है केवल विचार और प्रेम है साथमी जून उगनी सो सोडना दिवसे कोच्रब आश्रम मां हूं गांधी जेने पहली वार मलेओ गांधी जी पासे पहुँचे ओ त्यारे मने तों कहीं आउडे ने पहले दिवसे एमने शाक समारता शिक्वार्यूं एमना हाथे हूं दीमे दीमे घडायो मारी अंदरना क्रोधना ज्वाळा मुखिने और बिजी वासना ओने शमावी देना रा तो गांधी जी जाता उगनी सो सोल मां ज्यारे हूं एमनी पासे पहुचे ओ त्यारे 21 वरस नो छोक कर रहो तो त्यारे एमने मारी परिक्षा करी हसे के के एम ते हुँ जानतो न थी परन्तु मारी बुद्धी थी में एमनी घणी परिक्षा करी ली थी हती अने जो ए परिक्षा मा तेवो उच्छा उतरत तो हुँ एमनी पांसे टकी शकत नहीं पण मारी परिक्षात करी ने तेवो मारामा गम्मे तिटली खामियो जोत, तो पण मने पोतानी पासे राखत। कितामा स्थितप्रग्णना लक्षणों आवे छे, ए वरणन जेमने लागू पड़े छे, एवो स्थितप्रग्ण शरीर धारी वाग्ये सोध्यो जड़े, पण ए लक्षणों नी बहुर्ज नजिक पोहुंचेला महापूरुष ने मे मारी सग्गी आँखे जोयो छे। बापूना निर्देश अनुसार यथा मती रचनात्मक काम मा हुँ लगबग 30 वर्ष मबन रहो। आश्रमनी बहार जवानी मने कदी इच्छा थयद न थी। उग्णी सो चालीस ना एक प्रभाते मने बापू तरप थी बुलावा आया। बापू एक हैूं आ समय मने तारी सेवानी जरूरत छे। उन थी जानतो के तुम खाली छो के नहीं। परन्तो हवे व्यक्तिकत सत्याग्र करवानों छे। अने हूं इच्छू छूं के कोई विशेस तकलीफ वगर मुक्त थाई शको तो तमे तैयार थाई जाओ। मैं विनोत करता कहूं बापू मैं आपका बुलावा और यम्राज का बुलावा समान समझता हूं। इसलिए जरूरत नहीं है के मैं आश्रम वापस चाहूं। गांधी जीना जमाना थी मारी एवी फरियाद रही छे के उत्तां काममा लागेला आपना सेवको पन विचारोनू अध्ययन ओछूं करे छे। कार्यकरोने हूं पूछतो के हरी जनमा गांधी जीनो फालाणो लेक आवयो छे ते तमे वांच्यों। तो जवाब मड़को ना रहे ना वांच्यों फेर पड़वानों छे। एमा लखी ने एमज लख्यों अशेने के हरी जनोंने सेवा करो सुत्तरतां को वगेरे ये तो हमें करिये छे ने। मतलब के तेवो एवाज ख्याल मा रहता हता के पोते गांधी जीने आखा ने आखा पी गया छे। माटे कशू वांच्यों येमने जरूर न थी। त्यारे हुँ येमने कहतो के काम करवानी साथो साथ वांच्यों चिंतन करवानी टेव राखवी जोई है। जेटलू आपनू अध्ययन चाल शे तेटलू उंडा आण आपना काम मा आउशे। आजे आपने दुनियाना चोकमा उभाची ए त्यारे चारे कोर्ती विचारों नो मारो चाली रहो छे। आवासंजोगों मा अध्ययन वगर तो आपने मार खाईशूं। आपने जेम खादा विना रहता न थी तेम आध्यात्मिक अन्न सेवन वगर आपनों एक पन दिवस न जोवो जोई है। दर्रोज एक कलाक अध्ययन माटे अलग काडिये औने त्यारे बढ़ा काम थी अड़गा था इने अध्ययन मनन वाचन मा जातने परोवी लई है। मेरे पास अपनी कोई राय या मत नहीं है। केवल है तो विचार और प्रेम। न मैं कोई वादी हूँ न कीसी संस्था का सदस्या। मैं बिलकुल खुला हूँ। विचार पटा कर कोई भी मुझे अपना गुलाम बना ले। मैं हर क्षन बदनने वाला हूँ। मुझ पर आप आक्रमन कीचिये। कोई अपना विचार समझा दे और मुझे गुलाम बना ले। लेकिन बिना विचार समझाए मुझ पर किसी की सत्ता नहीं चलने वाली है। आश्वस्तिक विचार बिंदूओ। आपने अपनार ते जय हिंद के जय भारत के वंदे मात्रम के जय महराश्र नहीं। पन जय यगतनो दिव्य नारो आपनारा महत्मा विनोबाजी हता। तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा। रूंडता है तो किसका सहारा।